Hello friends, you are welcome to. दोस्तों, आज हम 1909 का भारत शासन अधिनियम पढ़ेंगे। इससे पहले हमने अठारह सौ बानवे का भारत शासन अधिनियम पढ़ा था। आज का हमारा टॉपिक है 1909 का भारत शासन अधिनियम। एग्जाम की दृष्टि से ये 1909 का भारत शासन अधिनियम और 1919 का भारत शासन अधिनियम और 1935 का भारत शासन अधिनियम, ये तीनों ही टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण है। हर एग्जाम में लगभग एक क्वेश्चन इन तीनों में से कहीं से पूछा जाता है। तो आज हम ये कवर करेंगे 1909 का भारत शासन अधिनियम। इस अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम भी कहा जाता है, क्योंकि उस समय लॉर्ड मार्ले, कब जब 1909 का ये अधिनियम आया था उस समय लॉर्ड मार्ले भारत सचिव था और लॉर्ड मिंटो तत्कालीन भारत का वायसराय था, इसलिए इस अधिनियम का नाम मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम पड़ा था। ये जब 1909 में भारत शासन अधिनियम आया था तो उस समय लॉर्ड मार्ले भारत सचिव और लॉर्ड मिंटो, मिंटो तत्कालीन भारत का वायसराय थे। इनका लक्ष्य क्या था? इनका मुख्य लक्ष्य था जो अठारह सौ बानवे का पिछला अधिनियम हमने पढ़ा था उसमें जो कमियां रह गई थी उनको दूर करने के लिए 1909 का भारत शासन अधिनियम लाया था। इनका मुख्य लक्ष्य यह था। लेकिन इसमें कौन-कौन से सुधार थे इनके द्वारा, मिंटो और मार्ले के द्वारा, ये हम पढ़ते हैं। इस अधिनियम में मुख्य रूप से चार, चार प्रावधान थे। ऐसे तो बहुत सारे प्रावधान, लेकिन जो हमारे एग्जाम की दृष्टि से चार प्रावधान इसमें इंपॉर्टेंट थे। पहला, इस अधिनियम के तहत केंद्रीय और प्रांतीय विधान परिषद में काफी वृद्धि की गई। केंद्रीय परिषद में विधान परिषदों की संख्या 16 से 60 कर दी गई थी। अठारह सौ बानवे में हमने देखा था कि जो ये विधान परिषदों की संख्या थी ये 10, कम से कम 10 और अधिक से अधिक 16 थी। लेकिन अब इस अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस नौ के तहत इसमें अब ये संख्या 60 कर दी थी। और जो प्रांतों में विधान परिषद थी इनमें अलग-अलग संख्या थी। कोई किसी प्रांत में सत्तर थी, किसी में अस्सी थी, अलग-अलग प्रांतों में अलग-अलग थी। जितने भारत में प्रांत थे उनमें सब में अलग-अलग थी। लेकिन जो केंद्रीय परिषद थी उसमें ये संख्या साठ कर दी गई थी। पहला प्रावधान ये था। दूसरा प्रावधान, इसी अधिनियम के तहत विधान परिषदों की शक्तियों से वृद्धि की गई। अब सदस्यों को वार्षिक बजट पर बहस के साथ-साथ अपने विचार रखने, प्रस्ताव प्रस्तुत करने और प्रश्न पूछने का अधिकार मिल गया था। जस्ट इससे पिछले वाला अठारह सौ बानवे के अधिनियम में हमने देखा देखा था कि बजट पर बहस भारतीयों के द्वारा इसमें शुरू की गई थी। भारतीयों ने, भारतीयों को ये अधिकार दिया गया था कि आप बजट पर बहस कर सकते हो। लेकिन जो ये 1909 का अधिनियम आया इसमें बजट पर बहस तो होती थी, साथ-साथ भारतीयों को अपने विचार, सार्वजनिक विचार रखने के लिए और अपने, अपने द्वारा प्रस्ताव प्रस्तुत करने और प्रश्न पूछने का अधिकार भी मिल गया था। ये इसमें दो मुख्य रूप से मुख्य ये प्रावधान था।
तीसरा, इसी अधिनियम के तहत पहली बार भारतीयों को वायसराय की कार्यपालिका परिषद में शामिल किया गया। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा वायसराय की कार्यपालिका के प्रथम भारतीय सदस्य बने थे। वायसराय की जो कार्यपालिका परिषद होता था, जिसमें सदस्य होते थे, उसमें भारतीयों को भी शामिल किया जाना शुरू कर दिया था इसी अधिनियम के तहत। जो प्रथम वायसराय की कार्यपालिका में भारतीय सदस्य शामिल हुए थे, वो थे सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा। फिर चौथा और महत्वपूर्ण प्रावधान था कि इस अधिनियम के तहत सांप्रदायिक निर्वाचन की नींव रखी जाती है, यानी कि मुस्लिम सदस्यों का चुनाव मुस्लिम मतदाता ही करेंगे, यानी मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन का जो प्रावधान था वो इसी 1909 के अधिनियम के तहत था। लॉर्ड मिंटो को, इसीलिए लॉर्ड मिंटो को सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक माना जाता है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और कई बार क्वेश्चन आया है। अभी पिछले राजस्थान सेकंड ग्रेड एग्जाम हुआ था, उसमें ये क्वेश्चन आया था कि मुस्लिमों के लिए अलग मतदान के लिए किस अधिनियम में प्रावधान है, तो ये 1909 के मार्ले मिंटो सुधार अधिनियम में इसका प्रावधान किया गया था। सांप्रदायिक निर्वाचन की नींव इसी से रखी जाती है। इसी दिन से मुस्लिमों के लिए अलग से निर्वाचन की पद्धति शुरू हुई थी। मुस्लिमों के लिए केवल मुस्लिम मतदाता ही चुनाव करेंगे और इसी लॉर्ड मिंटो उस समय तत्कालीन वायसराय थे, तो इसलिए उनको सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक माना जाता है। ये मुख्य प्रावधान इस अधिनियम में थे। Thank you.